विमान की यात्रा बेहद सुरक्षित और आरामदायक मानी जाती है, लेकिन कई बार टर्बुलेंस मजा किरकिरा कर सकता है। हाल ही में एक फ्लाइट में चौंकाने वाली घटना देखने को मिली। इसमें टर्बुलेंस के कारण एक यात्री अपनी सीट से उछलकर सिर के ऊपर सामान रखने वाले लॉकर में फंस गया। उसका ऊपरी शरीर लॉकर के ऊपर फंस गया, सिर्फ उसका पैर लटकता हुआ दिखाई दे रहा था। यात्रियों ने उसे खींचकर उतारा। घटना flight U X zero four five की है, जो स्पेन से उरुग्वे जा रही थी। टर्बुलेंस के दौरान दो साल का बच्चा भी अपनी सीट से उछलकर छत के पास फंस गया। Boeing seven eighty seven nine Dreamliner को ब्राजील के नेटाल में डाइवर्ट किया गया और आपातकालीन लैंडिंग कराई गई। वीडियो में छत के उखड़े हुए पैनल और ऊपर से लटकते हुए ऑक्सीजन मास्क और एक टूटती हुई सीट दिखाई दी। कई लोगों की गर्दन में गंभीर चोट आई, जिस कारण वो प्लेन के फर्श पर लेटे हुए दिखाई दे रहे थे। लैंडिंग के बाद पैरामेडिक्स को तीस घायल यात्री मिले, जिनमें से तेईस को अस्पताल ले जाया गया। टर्बुलेंस से सीट से उछल गए बच्चे की मां ने बताया, मैं और मेरे पति अपने दो साल के बच्चे की तलाश कर रहे थे। बाद में हमने उसे सूटकेस के ऊपर पाया। वो बच्चा ऊपर रो रहा था। हमने उसे वापस उतारा। प्लेन में मौजूद डॉक्टर ने कहा कि लोग अचानक हवा में उड़ रहे थे। उन्होंने कहा, मुझे विमान गिरता हुआ महसूस हुआ और मैं यही सोच रही थी कि आखिर ये स्थिर कब होगा, लेकिन ये लगातार गिरता ही जा रहा था। एक समय ऐसा आया जब विमान स्थिर हुआ और लोग उठना शुरू हुए। एक दूसरे यात्री ने बताया कि लोगों को अपनी सीट बेल्ट बांधने को कहा गया था। उन्होंने कहा कि ये छोटे टर्बुलेंस से विमान के अचानक नीचे गिरने तक पहुंच गया। जो लोग सीट बेल्ट नहीं लगा पाए थे वो अपनी सीट से उछलकर छत से टकराते रहे। ये लगभग साढ़े तीन सेकंड तक चला। उन्होंने आगे बताया कि मदद पहुंचने तक घायलों को तीन घंटे तक फर्श पर पड़े रहने के लिए मजबूर होना पड़ा। विमान में मौजूद अर्जेंटीना के एक वकील ने कहा, ये एहसास आतंक जैसा था, लेकिन ऐसा महसूस हो रहा था कि आप गिर रहे हैं और गिरना खत्म नहीं होने वाला। एयर यूरोपा ने सोमवार एक पोस्ट में कहा, हम सूचित करते हैं कि हमारे ग्राहक रेसिफ जा रहे हैं, जहां वो रुकेंगे और फिर अपनी आगे की यात्रा करेंगे। NBT online की रिपोर्ट।